मित्रों, इतना तेज़ रिजल्ट तो मुंबई पुलिस भी नहीं देती है। यानी कि 10 तारीख को UPSC की प्रीलिम हुई और कल यानी 29 अक्टूबर को रिजल्ट आ गया, ऑलमोस्ट इन 1919 डेज। अब ये जो UPSC प्रीलिम mains और इंटरव्यू होता है तो फाइनल वैकेंसी पहले से उन्होंने सोच के रखी हो कि मान लीजिए 712, तो उसके सामने करीब 13 गुना उम्मीदवारों को प्रीलिम से mains में पास करते हैं। तो around 9000 candidates qualified from prelims to mains, और वो डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगी जनवरी 2022 में, उसमें वो परीक्षा देंगे। पिछले कई सालों में हम देखें तो ये लोएस्ट नंबर ऑफ वैकेंसीज है इस बार, तो उस हिसाब से बहुत कम लोगों को mains लिखने का मौका मिले। तो ऐसी सिचुएशन में दो प्रॉब्लम आते हैं, एक तो वैकेंसी कम है जिसके चलते कंपटीशन बढ़ता है, और दूसरा कि पेपर खुद से भी बहुत ज़्यादा टफ है तो वो भी मेहनत अपनी बढ़ा देता है। जो लोग इसमें पास हुए हैं उनको बहुत बहुत बधाई, उनको और मुझे ज़्यादा कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि देखिए कम वैकेंसी, टफ पेपर, फिर भी वो सिलेक्ट हुए, उसका मतलब क्या, वो सब उनको पता है क्या तैयारी कैसे करनी है, तो और सलाह देने का they do not require it. प्रश्न कि जो फेल हुए हैं उनको क्या कहना है या उनको क्या सुधार करना है खुद में। देखिए जो UPSC 2021 प्रीलिम में फेल हुए तीन टाइप के कैंडिडेट्स होंगे। एक होंगे बाबू सोने, तो उनको कुछ कहना नहीं मुझे, वो सब ऐसे कि 40 मार्क का भी वो सही से टिक नहीं करके आए, मतलब 20 question also not done out of 100 question. दूसरे होंगे मिडल ऑफ द वे, वो ऐसे कि मान लीजिए 40 टू 75 मार्क्स का उनका करेक्ट स्कोर हुआ, नेगेटिव और रॉन्ग वो सब भूल जाओ कि कम से कम 40 मार्क का मैंने करेक्ट टिक किया था, यानी कम से कम 20 क्वेश्चन वो सही करके आए थे। तो ऐसे जो भी लोग हैं उन सबको मैं कहना चाहूँगा, there is no need to feel ashamed. कुछ उसमें हमें माँ बाप रिश्तेदार कुछ सुनाए शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो ऐसा है कि मान लीजिए आपने 3 महीने 4 महीने नया नया पढ़ाई शुरू किया हो और आप दे रहे हैं, या आपको कुछ पता ही नहीं, अकेले में तैयारी कर रहे थे कुछ आधा अधूरा सुन के, लेकिन फिर भी 100 में से 20, 25, 30 करेक्ट हो जाएं जिसके, तो मतलब कि उस कुछ तो सोच के तैयारी करके गया था, and in future there is still hope, अभी भी उम्मीद है कि अगले साल आप करें तो हो सकता है सब। तो कुछ उसमें शर्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वापस आप अपनी तैयारी आगे बढ़ाओ। तीसरे होंगे क्राइम मास्टर गोगो, मतलब हाथ आया और मुंह ना लगा, थोड़े मार्क के लिए रह जाए कि 75, 85, 95, ऐसे अलग अलग जो कैटेगरी वाइज स्कोर, और उसमें वो थोड़े थोड़े मार्क के लिए शायद रह जाते हों, उनको भी कोई शर्म करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। It is a tough paper, less number of vacancy, तो नंबर नहीं भी लगे और अपनी कुछ गलतियाँ हुई हो। बात यह है कि अपनी गलतियों से हमने सबक लेना है। क्या क्या लोग गलती करते हैं, एक सबसे पहला कि incorrect type of post exam analysis, दूसरा दूसरों को दोषारोपण करना, तीसरा सिली मिस्टेक करना, और चौथा ब्लाइंड भक्ति करना। एक एक करके कुछ उदाहरण देखते हैं। First of all, incorrect post exam analysis.
वो ऐसी बात है कि जैसे ही एग्ज़ाम ख़त्म होती है तो ज़्यादातर लोगों को सिर्फ इसमें दिलचस्पी है कि उनका स्कोर क्या बन रहा है। अलग अलग तीन चार वेबसाइट की आंसर की उठाओ और मेरा 90 हो रहा है, 95 हो रहा है, 100 हो रहा है, ये वो, उसको उसमें दिलचस्पी है। They are not interested in knowing the source of the question, किधर से पूछा, मेरे पास वो मटेरियल था कि नहीं, या फिर कौन सा लॉजिक उसमें फिट हो रहा था। वो जो एनालिसिस करना चाहिए that is more important than finding out the score, क्योंकि वो तो स्कोर तो आप तो टिक करके गया, वो जो आएगा वो आना ही है, वो 19 डेज में मिल जाएगा जवाब तुमको, रिजल्ट क्या है। For example take this question, which of the following are detritivores, earthworm, jellyfish, millipede, sea horse, woodlice. अब पहले तो कई विद्यार्थी ऐसे हैं जीवन में सुना ही नहीं हो डेट्रीवर नाम की चीज़ क्या है, और ये सब ऑप्शन दिए हैं। इसका जवाब है कि नहीं पहले तो ये ढूंढो, अपने पास जो मटेरियल था उसमें जवाब है कि नहीं। तो N N C R T class twelve की बायोलॉजी किताब में हमको कुछ मिल जाए, एन आई ओ एस की एनवायरनमेंट की बुक में ये मिल नहीं रहा है, शंकर आई एस की बुक में उसने लिखा तो है डेट्रीवर लेकिन एग्जाम्पल नहीं दिए। सो इट डिपेंड्स कि वो व्यक्ति को कितनी समझ है उस हिसाब से वो कर पाए। खैर हम बात करें, चलिए क्लास ट्वेल्व की बायोलॉजी किताब में कुछ है डेट्रीवर्स जैसे कि अर्थवॉर्म, कि वो सॉइल को ब्रेक डाउन करते हैं, तो इस हिसाब से ओके अर्थवॉर्म इज़ करेक्ट, तो पहला करेक्ट है तो ए सी या डी जवाब हो सकता था। अब आगे थोड़ा लॉजिक लगाओ, अर्थवॉर्म वो जो होता है वो ज़मीन पे रहता है, तो अगर वो इस ग्रुप में डेट्रीवोर में, तो कोई जेलीफिश और सी हॉर्स जो समंदर में वो, वो मतलब बात जम नहीं रही है, तो उस हिसाब से आप कुछ एलिमिनेट करो टू एंड फोर को, तो अपना ए एलिमिनेट हो गया, बी एलिमिनेट हो गया, डी एलिमिनेट, तो जवाब है C one three five which are part of detritivore, ऐसा कुछ बना सकते हैं। अब ऐसी बात है कि कुछ लोग ये कहेंगे कि नहीं ये तो आप कह रहे हो कि क्लास इलेवन ट्वेल्व की बायोलॉजी की बुक, तो हमको कैसे सपना आ जाना चाहिए था कि उधर से पूछा जाने वाला है। भाई सपना की बात है ही नहीं, मैं तो 2019 की आंसर की में भी मैंने यही लिखा था कि ये चीज़ पढ़ो, selective study of class eleven twelve biology text book, flora fauna zoology related chapters. 2020 last year की आंसर की एनालिसिस में भी मैंने तो यही कहा था कि ये पढ़ो। तो ऐसा नहीं कि आज पेपर हुआ और मैं अब कह रहा हूँ कि आपको सपना आ जाना चाहिए कि उधर से पूछा जाने वाला है, तो ये सब पढ़ना है आपने। ऐसे कुछ और भी प्रश्न है इलेवन ट्वेल्व की ये बायोलॉजी केमिस्ट्री वाली किताब में से कुछ लॉजिक फिट करो तो अपना जवाब बने। अब कुछ लोग ये कहेंगे नहीं ये तो सब आईआईटी और साइंस ग्रेजुएट और इंजीनियर को पास करने का पेपर है, और क्योंकि साइंस एनवायरनमेंट के क्वेश्चन में उनको एलिमिनेशन में मज़ा आता है, जबकि हिस्ट्री पॉलिटी Economy के प्रश्न है वो तो हिट एंड मिस केस है कि या तो ह्यूमैनिटी वाला भी टिक करेगा, साइंस वाला भी टिक करेगा, या दोनों ही नहीं टिक कर पाएंगे, एकदम कुछ अतरंगी पूछा हो तो। तो इसका क्या जवाब है भाई?
जवाब ये है कि आप पूरी दुनिया को ब्लेम कर लो, UPSC से लेके आईआईटी, साइंस, इंजीनियर सबको, उससे तो जो अगली प्रीलिम करीब 219 डेज़ के बाद होने वाली है उसको पास करने में आपको कोई मदद मिल नहीं रही है। आपने करना क्या है, आपने पढ़ाई करनी है। तो स्वीकार करो ये कोई न्यायपूर्ण दुनिया है ही नहीं, इधर बलवान को और बलवान बनाया ही जाता है, तो आपने खुद भी थोड़ा और बलवान बनाना है, बनना है खुद से, ताकि आपको कुछ और आगे बढ़ने की मौका मिले। सो स्टडी द थिंग्स, उसका कोई विकल्प नहीं है। अब ऐसा ही एक और प्रश्न पूछा गया ये 2021 प्रीलिम में, primary producer in the ocean. अब उसका क्या जवाब है, साइनोबैक्टीरिया, डायटम, ये तो हर बुक में है, एनसीईआरटी क्लास 11 में है, चलिए वो नहीं आपके पास, तो एनआईओएस के अंदर है, चलिए वो नहीं आपके पास, शंकर IAS में, तो ये तो ऐसी चीज़ है कि दी है तो ये गलत नहीं होना चाहिए। अब इधर कि ये कौन सा आईआईटी या साइंस है उसकी एक्सक्लूसिव प्रश्न है। आपके पास मटीरियल है, आप ठीक से न पढ़ें और फिर वो कि नहीं ये तो ऐसा अतरंगी दिखता है तो automatically this is not for me, वो तो गलत है तरीका आपका एग्जाम एनालिसिस का। तो ये एक बात हुई, incorrect post exam analysis, blaming others. और एक गलती करते हैं लोग, सिली मिस्टेक्स। सिली मिस्टेक ऐसी कि क्वेश्चन को ठीक से नहीं पढ़ना, वो जैसे व्हाट्सएप का मैसेज ऊपर ऊपर से स्क्रॉल डाउन किया या फेसबुक का पोस्ट स्क्रॉल डाउन किया, ऐसे ही वो पढ़ते हैं। Observe this one, consider following rivers, Brahmani, Nagavali, Subarnarekha, Vamsadhara. Which of the following rise from Eastern Ghat? इसमें से किसका ईस्टर्न पूर्वीय घाट से उदय होता है, और फिर आपको ऑप्शन दिए। अब ये कहीं है कि नहीं, सुनने में आया कि नहीं? असल में ये इलेवन ट्वेल्व की एनसीईआरटी इंडिया फिजिकल ज्योग्राफी में देखो कुछ लिखा है, क्या लिखा है, there are large number of rivers flowing towards the east, जिसमें सुबर्ण रेखा, फिर ये बैतरानी, ब्रह्ममणि, वंशाधारा, ये सब है। अब लोग इसमें गलती क्या करेंगे, देखिए ईस्ट फ्लोइंग रिवर, पूर्व दिशा में बहना, it is not the same thing as Eastern Ghat की रिवर, पूर्वीय घाट से निकलना। वो तो वेस्ट बंगाल या अरुणाचल प्रदेश से भी कुछ उस तरफ जाए तो, पर उसका मतलब ये नहीं कि वो ईस्टर्न घाट से निकल रही है, दो चीज़ अलग है। तो जो लोग पढ़ के आधे अधूरे नॉलेज के साथ टिक मास्टरगिरी करते हैं तो उनको लगे अच्छा देखो ब्रह्ममणि, सुबर्ण रेखा, वंशाधारा ये तो सब ईस्ट में जाती हैं, तो उसी में से कुछ करूँ मैं फिफ्टी फिफ्टी, तो उस हिसाब से सी या डी में से कुछ हो सकता था। असल में ऐसा नहीं है, वो दो अलग चीज़ है। वो तो आपने नक्शे में उसकी लोकेशन आपको पता हो कि अच्छा ये जो ये ब्रह्ममणि और सुबर्ण रेखा है वो तो यहाँ पर है, महानदी के थोड़ा ऊपर, और जो ईस्टर्न घाट है वो सारा उससे थोड़ा नीचे है। That means they are wrong, और उस हिसाब से जवाब कुछ अलग हो। तो आप जो फिफ्टी फिफ्टी एलिमिनेशन ठीक कर रहे हैं, but it is not helping there. इसका मतलब ये नहीं कि फिफ्टी फिफ्टी एलिमिनेशन नहीं करना चाहिए, लेकिन वो भी हर जगह ज़बरदस्ती, specially when paper is very tough, तो अननेसेसरीली ज़रूरत हो ना हो ज़बरदस्ती हर जगह पर गैम्बलिंग मत करते रहो। एक ऐसा और प्रश्न, सिली मिस्टेक Economy में पूछा, RBI governor appointed by central government, सही है। Certain provisions of the constitution of India give central government the right to issue direction to RBI in public interest. जनहित में सरकार रिजर्व बैंक को आदेश दे सके ऐसा संविधान में दिया है। और तीसरा, RBI governor draws power from RBI act, उसको गवर्नर को आरबीआई एक्ट से शक्तियाँ मिलती है। और फिर आपको सब स्टेटमेंट पूछे गए। अब इसमें लोग गलती क्या करेंगे, ध्यान से इसको पढ़ेंगे नहीं, तो वो सेकंड स्टेटमेंट भी कि हाँ गवर्नमेंट तो दे सकती है ना आरबीआई को ऑर्डर, वो तो है साहब और मेजोरिटी शेयर होल्डर वगैरह, and then they will tick D option 1 2 3 जो असल में गलत है, क्योंकि second statement itself is wrong. Constitution में ऐसा नहीं लिखा कि गवर्नमेंट आरबीआई को ऑर्डर देगी, वो तो आरबीआई एक्ट और उसके सेक्शन 7 में ऐसी सब है कि for public interest central government can give order. तो second statement is wrong and therefore answer will be C 1 and 3 only. ये तो एक है, ऐसी तो बहुत सारी सिली मिस्टेक की होगी कि जहाँ पर आपको समझ है, ऑलमोस्ट लाइक 75% ऑफ द क्वेश्चन का नॉलेज आपको है, लेकिन आप टिक गलत कर रहे हैं। एंड लास्टली ब्लाइंड भक्ति। ब्लाइंड भक्ति ऐसी कि ये लेटेस्ट 2021 प्रीलिम में पॉलिटी में से 18 क्वेश्चन पूछे गए। अब उसमें सोर्स ऑफ द क्वेश्चन निकालो तो लक्ष्मीकांत में से कुछ 8 9 10 ऐसे निकले कि वर्ड बाय वर्ड उससे जवाब मिले, लेकिन आउट ऑफ 18 क्वेश्चन बाकी बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जो कि थोड़ा एनसीईआरटी का नॉलेज मांगे। एक दो प्रश्न ऐसे थे इंडियन एक्सप्रेस या द हिंदू में वो जो Explained Series आती है, judicial custody, right to parole, ऐसा सब एक दो साल पुराना पूछा हो। कुछ तो रैंडम थे वो सब अय्यंगर कमेटी, वो हम टिक नहीं कर सकते। But my point is blind भक्ति की बस लक्ष्मीकांत के बाहर मुझे कुछ पढ़ना ही नहीं, मेरा polity subject is over the moment I am finished with Laxmikanth, that is not the way to go about it. बाकी भी नज़र होनी चाहिए, सब एडिशनल नॉलेज करना चाहिए। तो ब्लाइंड भक्ति लोग किधर किधर करते हैं, एक तो कोई बुक पीडीएफ मटेरियल में कि बस उसमें ही सारा समय वो लेके बैठे रहते कि उसके बाहर कोई दुनिया है ही नहीं। Then you have to think कि इतना पेज मैं पढ़ रहा हूँ तो सामने कितने एमसीक्यू आ रहे हैं और कुछ बाहर से पूछ रहे हैं कि नहीं। ब्लाइंड भक्ति टीचर्स में कि वो सब 25 दिन में पैसा डबल उस टाइप के छोटे छोटे सब कॉम्पैक्ट कोर्स, जिस्ट समरी। अब देखिए जिस्ट समरी वगैरह उपयोगी है कुछ सिलेक्टेड एरिया में, जैसे आप बात करें कि land reforms, internal security, food processing, mains के ऐसे कुछ टॉपिक, उसमें बहुत ज़्यादा दमखम भी लगा तो हर साल कुछ पूछते नहीं, और पूछे तो वही 250 वर्ड्स में घिसा पिटा लिख के आप निकल सकते हैं। But it is not that geography में भी आप ऐसा ही करो तो जियोग्राफी का भी कोर्स 25 दिन में तो ख़त्म हो सकता है, लेकिन उसमें क्या आपको इतना ज्ञान मिल जाएगा कि आप ये सुवर्ण रेखा और वो जो पूछा सब वो कर सकते हैं क्या? डिफ़िकल्ट है। तो बार बार पढ़ना है। और वो एनसीईआरटी बुक में खुद उसने लिखा था सुवर्ण रेखा वाले पूरे पैराग्राफ में कि teacher and student should watch the atlas. तो आपने खुद देखना है कि इधर से क्या निकल रहा है, उंगली से ऐसे घुमा के करो कहाँ पर जा रहा है, then you will get the correct answer.
तो ब्लाइंड भक्ति नहीं होनी चाहिए। ब्लाइंड भक्ति टेस्ट सीरीज़ में कि पूरा दिन कुछ लोग test series, test series, daily answer writing और डेली दिस दैट फला ढिमका, पन क्या उसकी क्वालिटी UPSC के प्रश्नों के हिसाब से बराबर है कि नहीं, या अतरंगी कुछ भी दो स्टेटमेंट न्यूज़पेपर कॉलम से उठा दिया और फाइंड ट्रू फाइंड फॉल्स ऐसा पूछ रहे हैं। पुराने पेपर्स देखिए आप। उसी तरह ठीक से ना तो प्रीलिम या mains का कुछ सिलेबस कंप्लीट हुआ और डेली लगे रहते हैं डेली mains Answer Writing चैलेंजेस में। तो भाई आपका पहले प्रश्न मेरा ये है, आप प्रीलिम पास हुए कि नहीं? नहीं हुए तो फिर वो सब जो किया उसका क्या उपयोग था। ब्लाइंड भक्ति ऑफ टॉपर्स। टॉपर्स में कुछ ऐसे हैं खुद पास हो गए, सब कुछ रट के बैठे और अभी ऐसी बात करते हैं कि नहीं मैं तो ऐसे ही पास हो गया। मतलब उनकी सब बात ऐसी है कि it does not require lot of time and effort, तंबूरा सब तो कितना रट के जाना पड़े तब होता है। एंड लास्टली रोमांटिसिज्म। रोमांटिसिज्म मतलब बहुत ज़्यादा प्रेम आ जाना। कुछ ऐसे बाबू सोने हैं कि वो ऐसा सोचते हैं कि उनको कल सुबह ही इंडियन फॉरेन सर्विस में चीन का या पाकिस्तान का एम्बेसडर बना देंगे और उसका उसको पूरा सब पीएचडी ज्ञान होना चाहिए। तो वो I D S E P F O, एक था टाइगर जेम्स बॉन्ड, उसी में लगे रहते हैं। फिर ये ऐसा ये press information bureau, daily current affairs, आप एनालिसिस करो एक्सेल बना के, सौ प्रश्न पूछे उसमें से लास्ट वन ईयर के Current Affairs में से कितना पूछा, करीब सात प्रश्न पूछे गए। बाकी सब ऐसी चीज़ें हैं कि जो दो साल तीन साल सात साल पुरानी चीज़ में पूछी हो। तो disproportionate amount of time must not be devoted there. अभी आपको प्रश्न हो कि Mrunal सर आप खुद तो डेली वीडियो बनाते हो तो क्यों ऐसा बोल रहे हो? मैं तो बनाता हूँ, मुझे तो यूट्यूब में पेज व्यूज़ चाहिए, लेकिन उसको तैयार करने का एक तरीका होना चाहिए कि पूरा दिन वो लेके नहीं बैठा रहना चाहिए, वो बीस मिनट में ख़त्म किया तो ख़त्म हो जाना चाहिए। खैर ये जो मैं कुछ दिनों से डेली Current Affairs वीडियो बना रहा था, अब से मैं इसमें ऐसा करने वाला हूँ कि गुरुवार को और रविवार को मैं छुट्टी रखूँगा। उस दिन जो भी न्यूज़पेपर में होगा वो उसके बाद वाले दिन की जो वीडियो होगी उसमें मैं डाल दूँगा। प्रश्न ऐसा क्यों? उसके कारण कुछ ऐसे हैं कि पहले तो प्रीलिम खत्म हुई, फिर कुछ दिन मेरे पास और कुछ काम नहीं था तो I was able to devote lot of time to this. लेकिन अभी वापस से मेरे पेड कोर्सेज शुरू हो रहे हैं तो उसका कंटेंट अपडेट करो, उसमें स्टूडेंट्स की सब क्वेरी सॉल्व करो, it requires time and effort. दूसरा कुछ और भी चीज़ें जिस पर मैं काम कर रहा हूँ, जैसे mains model answer, mains analysis, तो वो कंटेंट बनाने के लिए भी फिर ये रोज़ लेके बैठे रहो, टाइम कम हो जाता है। तीसरा, ये यूट्यूब वीडियो बनाने से ऑफकोर्स एडवर्टाइजमेंट रेवेन्यू मिलता है, लेकिन वो कुछ ऐसा नहीं कि छाती पे बांध के सारा पैसा ले जाओ, तो फिर थोड़ा work life balance, mental physical rest is also required. तो ये होगा गुरुवार और रविवार को मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा डेली Current Affairs वाला, उसमें जो होगा वो बाद वाले दिनों के अंदर हो जाएगी चीज़।
खैर अभी मेन मुद्दे पे आते हैं कि आज थर्टी अक्टूबर शनिवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्ज़ाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। वैसे काम की चीज़ें तो कम ही थी, दो चार मुद्दे जानने लायक तो ये प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का कवरेज बढ़ाया जाए, Economic policy uncertainty, RBI के गवर्नर का टेन्योर, स्लॉटर हाउस की एक केस स्टडी बनाते हैं वगैरह। मित्रों ये जो सारी चीज़ें, इसका ये ब्लैक कलर का टेक्स्ट आपको मिल जाएगा मेरे TELEGRAM Mrunal O R G पे, और जब ये बहुत सारे दिनों का जमा हो जाए तो मैं इसकी एक एक्सेल फाइल बनाकर अपनी वेबसाइट पे डाल देता हूँ, that is Mrunal dot O R G slash current. Just a minute. Yes, तो पहली समाचार है अबाउट Economic पॉलिसी uncertainty. वो ऐसा है कि रेल मंत्रालय के नीचे एक सरकारी कंपनी है I R C T C, जो ये सब railway catering, railway ticket booking वो सब का काम देखती है। अब अचानक से रेल मंत्रालय को सपना आ गया कि ये जो सोने का अंडा देती है ये मुर्गी, बस उसकी पीठ नहीं पेट ही चीर देना है। पीठ इसलिए क्योंकि मैं हिंदी बोलूँ और ये टाइप करे, ऐसा मैं गूगल डॉक्स में इस्तेमाल करता हूँ तो ये ठीक से नहीं पकड़ता कुछ बार। खैर हाँ, तो ऐसा कहा कि I R C T C company को जितनी कमाई हो रही है उसका फिफ्टी परसेंट उसने रेल मिनिस्ट्री को शेयर कर देना होगा। ऐसा अचानक से तुगलकी फरमान कल परसों में दिया, जिससे होगा क्या, ये समाचार सुनते ही कंपनी के जो शेयर धारक थे, मतलब प्राइवेट सेक्टर वाले, मेरे आपके जैसे रिटेल इन्वेस्टर जो होंगे, कुछ म्यूचुअल फंड वाले होंगे, वो सब इसको, इसके शेयर को बेचकर भागने लगे। क्यों? क्योंकि उन्हें लगे कि आधा पैसा तो उधर रेल मिनिस्ट्री को दे दिया, तो डिविडेंड के नाम पे, प्रॉफिट शेयरिंग के नाम पे हमारे हाथ में कुछ आएगा नहीं। तो इसके चलते सब लोग पैनिक में सेल करके भागने लगे। तो क्या होगा, शेयर की सेलिंग वाली सप्लाई बढ़ जाएगी, सामने डिमांड उतनी होगी नहीं, तो प्राइस ऑलमोस्ट लाइक थर्टी परसेंट गिरने लगा। अब ये अच्छी बात नहीं है, सोचो क्यों? क्योंकि फ्यूचर में जब गवर्नमेंट खुद से विनिवेश यानी डिसइन्वेस्टमेंट करे कि हमारे पास मान लीजिए सिक्सटी परसेंट शेयर होल्डिंग है और उसको हमको बेच देना है ताकि पैसा मिले और गरीब कल्याण योजना चलानी है। अब ओरिजिनली मान लीजिए वो शेयर का प्राइस फोर थाउजेंड रुपी हो और ये सब पैनिक में गिर के थ्री थाउजेंड रुपी हो जाए, तो सरकार को डिसइन्वेस्टमेंट करते वक्त कम रकम मिलेगी। तो मतलब ये सब अच्छी बात नहीं है। इसलिए फिर रेल मंत्रालय को डर लगा तो उन्होंने अपना पसीने छूट गए और निर्णय वापस ले लिया। तो ये प्रकार से क्या है, आर्थिक नीतियों में अनिश्चितता, Economic पॉलिसी uncertainty. और ये पहला मुद्दा नहीं है, इससे भी पहले कई बार ऐसा हो चुका है। जैसे कि मेरे ख्याल से मार्च महीने में ऐसा बोला कि सभी स्मॉल सेविंग स्कीम का इंटरेस्ट रेट कम करेंगे, फिर अचानक से कि नहीं वेस्ट बंगाल में इलेक्शन है तो मत करो। उससे पहले कुछ बोला ये वाली चीज़ पर इनकम टैक्स लगाएंगे नहीं लगाएंगे। So it creates panic among investors. बचना चाहिए इससे, ऐसा फाइनेंस मिनिस्ट्री ने सभी मिनिस्ट्रीज़ को सजेस्ट किया है। Same thing was also recommended by Economic Survey in the past.
दूसरी एक चीज़ है वो ये कि यूनियन गवर्नमेंट ने RBI गवर्नर शक्तिकांता दास को और तीन साल के लिए पुनर्नियुक्ति दे दी है, तो वो छः साल तक अब वो रहेंगे, मतलब 2018 में आए थे और 2024 तक रहेंगे, जो अच्छी बात है आपके लिए और मेरे लिए भी कि हमको नया कुछ जनरल नॉलेज याद नहीं करना पड़े और मुझे अपने सारे पावर पॉइंट में उसका फ़ोटो चेंज नहीं करना पड़े। तो बहुत बहुत बधाई उनको। आगे बढ़ते हैं, पेज टू थ्री में कुछ काम का नहीं, पेज फोर में एक केस स्टडी बनाते हैं। केस स्टडी ऐसी कि Anand Municipal Corporation में एक प्रपोजल आया है कि हमें कत्ल खाना यानी स्लॉटर हाउस बनाना है, ऐसे कुछ ग्रुप्स ने या एंटरप्रेन्योर ने डिमांड की है और उसके लिए वो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से आप जानते हैं वो सब हेल्थ हाइजीन सैनिटेशन के सब लाइसेंस सर्टिफिकेट लेने पड़े। अब ये जो बिजनेसमैन है उनकी दलीलें ऐसी हैं कि हम जो बनाने जा रहे हैं कत्ल खाना वो धार्मिक स्थानों से दूर है, कोई मंदिर जैन देरासर नहीं, हम तो दूर बना रहे हैं, किसी की धार्मिक भावना आहत नहीं होगी। दूसरा, लोगों को मांसाहार करने का फ्रीडम ऑफ फूड है। तीसरा, हमको फ्रीडम ऑफ बिजनेस है, ये सब कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। और फिर कि किसान को भी अपने जो बूढ़े हो चुके हैं ऐसी मवेशियों को बेचना हो तो कत्ल खाने में वो बेच सके, तो ये तो Economy के लिए भी ठीक अच्छी बात है, तो हमें दे देनी चाहिए। और दूसरा उनका ये भी आर्ग्यूमेंट है कि suppose permission is not given तो इलीगली भी कुछ ना कुछ व्यापारी तो पशुओं को मार के वो मांस बेचेंगे ही, लेकिन जो इलीगल काम करेंगे, छिप छिप के काम करेंगे, तो म्यूनिसिपल इंस्पेक्टर शायद उसको देख नहीं पाए, हेल्थ सैनिटेशन सेफ्टी के गाइडलाइंस उस पर लागू नहीं कर पाए, सो बेटर कि वो लीगली आप परमिट कर दो। तो ये सब तो है उनकी आर्ग्यूमेंट। सामने जैन समाज के प्रतिनिधियों ने विरोध किया है। उनका ये कहना है कि एक तो धार्मिक हमारी अहिंसा की भावना आहत होती है, दूसरा फंडामेंटल ड्यूटीज़, उसमें भी कुछ बात है कि एनिमल क्रुअल्टी को प्रोहिबिट करो, पशु अत्याचार बंद हो जाए, तो वो कह रहे हैं कि नहीं इसको परमिशन मत दो। So now the question is this municipal commissioner यानी IAS के रूप में आप क्या डिसीजन लेंगे, परमिशन गिवन और permission not to be given, या फिर आप ऐसा कहेंगे नहीं आप सब लोग हाई कोर्ट में जाओ और उधर से जजमेंट लेके आओ, मैं मैं तो इनडिसाइसिव पर्सन हूँ, मेरे से कोई डिसीजन नहीं लिया जाता। आगे बढ़ते हैं पेज सिक्स। Pollution में आप जानते हो सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया था 2018 में कि फायर क्रैकर पर प्रतिबंध हो, और फिर अब उसमें और सख्ती दिखाई है कि अगर वो स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसर इसको ठीक से नहीं लागू करेंगे तो उनको हम सज़ा दे सकते हैं, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वगैरह। तो वैसे तो आप जानते हैं इसमें जानने लायक चीज़ क्या है, बेरियम सॉल्ट्स वो फायर वर्क में इस्तेमाल नहीं कर सकते, शायद उससे ज़्यादा धुआं या प्रदूषण कुछ होता होगा, तो ये भी एक और चीज़ है उसमें। फिर पर्सन इन न्यूज़ में Kannada Actor पुनीत राजकुमार की देहांत हुई हार्ट अटैक में। UPSC IAS एग्जाम लेवल पर नहीं, पर नॉन IAS एग्जाम में ऐसी सब जनरल नॉलेज होनी चाहिए।
फिर एक और अवार्ड्स में तो union housing and urban affairs ministry ने अवार्ड दिया कि सूरत में बेस्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है और कोची में मोस्ट सस्टेनेबल ट्रांसपोर्ट सिस्टम है। वो शायद इसलिए क्योंकि वहाँ पर वो एयरपोर्ट में उन्होंने सोलर पैनल लगाए हैं वगैरह। हम पढ़ने नहीं बैठेंगे फॉर अ सिंपल रीजन, ऐसे 25 डजन और अवार्ड चलते रहते हैं। सोलर पैनल में बेस्ट स्टेट ये है, गटर का पानी साफ करने में बेस्ट स्टेट ये है। एक हद तक पता होना चाहिए। अच्छा, स्वच्छ भारत सर्वेक्षण, वो बड़ी चीज़ें हमें पता हो। नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क में कौन से कॉलेज को बेस्ट मिला पता होना चाहिए। पर ऐसा हर एक छोटी चीज़ में करने बैठे then you cannot remember it and recall it in real life. तो है वो, लेकिन हम एक हद से ज़्यादा वो सब याद नहीं रख सकते। पेज 8 और 9 पर जो कॉलम है कुछ आप पढ़ सकते हैं, बाकी बात तो वही घिसी पिटी हो रही है क्लाइमेट चेंज के बारे में और ये शेयर मार्केट क्यों गिर रहा है वो तो हमने एक दो दिन पहले मैंने आपको बताया। फिर एक और कुछ राजमोहन गांधी ने कॉलम लिखी है कि सरदार पटेल ने क्यों बंटवारे यानी पार्टीशन को समर्थन किया, क्योंकि उन्हें लगता था कि सब साथ रहेंगे तो ये प्रॉब्लम आ सकते हैं वगैरह, उनकी बातें। फिर NDPS act, narcotic drug psychotropic substance act, उसमें सुधार किए जाएं। अब क्या सुधार किए जाए वो तो हमने कुछ दिन पहले ही पढ़ लिया कि सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री बोल रही है कि वो फर्स्ट टाइम यूज़र हो तो उसको जेल में मत भेजो, रिफॉर्म सेंटर में भेजो वगैरह। इधर कुछ और बातें करी है वो आयन खान वगैरह, अपन कुछ नया जानने लायक खास है नहीं। आगे बढ़ते हैं पेज 10। आपको पता है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है, 5 लाख का हेल्थ इंश्योरेंस गरीब लोगों को मिलता है। गरीब मतलब कौन? सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के हिसाब से जिनको उसमें किया around 10 crore families are there. लेकिन आप उसमें पाएंगे कि जो अमीर लोग हैं उनको तो नहीं मिलेगा और उनको चाहिए भी नहीं, because they can purchase the health insurance on their own. अमीर लोग तो खुद से स्वास्थ्य बीमा खरीद सकते हैं और गरीब लोग को मुफ्त में मिल रहा है। बट द प्रॉब्लम इज़ निम्न मध्यम वर्ग, लोअर मिडिल क्लास ना खुद के पैसे से खरीद सकता है क्योंकि कोरोना में उसकी इनकम कम हो गई और सामने हेल्थ इंश्योरेंस कंपनियों ने कोरोना के चलते इंश्योरेंस की प्रीमियम या फीस पहले से महंगी कर दी और उनको फ्री स्कीम का लाभ नहीं मिलता कि तुम तो गरीब नहीं हो। तो ऐसे लोअर मिडिल क्लास को भी कुछ मदद मिले ऐसा NITI Aayog ने सजेस्ट किया है। अब असल में कोई स्कीम लॉन्च होगी या ओरिजिनल स्कीम मॉडिफाई होगी तो हम इसे और पढ़ेंगे। पेज 12 Explained Series में कुछ ऐसा है कुल मिलाकर कि पोकर एंड रमी वो सब पत्तों की सब कार्ड गेम्स हैं, क्या वो जुआ है, इज इट गैम्बलिंग, या फिर वो कौशल्य की परीक्षा है, is it a game of skill कि आपको दिमाग लगाना पड़े। और गैम्बलिंग क्या होता है कि रैंडम अनसर्टेनिटी या प्रोबेबिलिटी के हिसाब से पत्ता लगा कि नहीं, या यहाँ पर कि दिमाग से सोचना पड़े ये नियम के हिसाब से ये पत्ता डालूँ कि नहीं। तो तमिलनाडु सरकार ने, तेलंगाना सरकार ने कुछ ऐसे कानून बनाए थे जहाँ पर ऐसी ऑनलाइन सब गेम्स को बैन किया गया कि इट इज़ गैम्बलिंग। फिर तमिलनाडु हाई कोर्ट ने कहा no it is not gambling, it is a game of skill, और इन सबको भी राइट टू प्रोफेशन, व्यवसाय का अधिकार है जो भी ऐसी वेबसाइट चला रहे हैं। अभी नया मुद्दा इसलिए आया कि कर्नाटक सरकार भी कुछ ऐसा ही कानून बना रही है, लेकिन उसको भी हाईकोर्ट में ऐसी दिक्कत आ सकती है कि ऑनलाइन गैम्बलिंग को बैन करें और उसमें ये सब गेम्स, वो बोल रहे हैं कि ये तो गैम्बलिंग नहीं स्किल है। फिर एक और Explained Series है कि भारत के प्रधानमंत्री वेटिकन में पोप यानी ईसाई समुदाय के जो सर्वोच्च प्रतिनिधि हैं उनसे मिलेंगे, तो उससे पहले कितने प्राइम मिनिस्टर मिले थे और पॉलिटिक्स में क्या असर, कुछ खास ऐसा काम है, मिलके कुछ नया जॉइंट डिक्लेरेशन आए तो फिर हम उसे पढ़ेंगे। फेसबुक का मेटावर्स, मेटा मतलब वो ग्रीक शब्द है जिसका मतलब बियॉन्ड या आफ्टर, कि वर्चुअल रियलिटी, ऑगमेंटेड रियलिटी में आप जाकर सब दुनिया सेकंड लाइफ जियो, उसमें क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं। प्रॉब्लम एक तो उसके जो डिवाइस होते हैं वो बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, वो सब जो थ्री डी टाइप के ग्लासेस या मशीन लगा के आप उसे देख पाते हैं। दूसरा प्रॉब्लम है इंटरऑपरेबिलिटी। वैसी बात, सपोज आप पबजी वीडियो गेम खेलते हो और उसमें आपने कोई नया वेपन, हथियार खरीदा, तो वो वाला वेपन कोई फोर्टनाइट गेम में आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसका वापस से अलग पेमेंट करना पड़ेगा। उसी तरह ऐसी वर्चुअल रियलिटी वर्ल्ड में फेसबुक कुछ अपना बनाए जहाँ पर आप जाके गेम्स खेल सको या दूसरों से इंटरेक्ट करो, उसमें आपने कोई नया टी शर्ट खरीदा, मकान खरीदा, वर्चुअल डिजिटल एसेट्स, तो वो सामने रिफ्लेक्ट होगा कि नहीं दूसरी कोई दुनिया में आप जाओ तो। खैर आगे बढ़ते हैं, page 13, secularism and child marriage. Bharat में तो बाल विवाह पर प्रतिबंध है and India is a secular country, धर्मनिरपेक्ष देश है अपना। लेकिन पाकिस्तान में भी ऐसा कानून है, चाइल्ड मैरिज प्रोहिबिशन एक्ट। तो किसी पाकिस्तानी ग्रुप ने वहाँ की कोर्ट में पीआईएल लगाई कि पाकिस्तान सेक्युलर कंट्री नहीं, पाकिस्तान इस्लामिक देश है, तो वहाँ की सरकार बाल विवाह प्रतिबंध का कानून नहीं बनाए क्योंकि वो सब मतलब इस्लाम के खिलाफ होगा। तो पाकिस्तान की कोर्ट ने कहा है कि वो इस्लाम के खिलाफ नहीं है, मतलब बाल विवाह प्रतिबंध कानून बनाना इस्लाम के खिलाफ नहीं है, ऐसा उनकी कोर्ट ने बताया। तो ये सब क्या कंपेयरिंग कॉन्स्टिट्यूशन और उसमें सेक्युलरिज्म, रिलीजन और ये सब चीज़ों को और राइट्स इशू को उसके साथ जोड़ा जाए जब कोई बहुत बड़ी चर्चा करनी हो for mains and interview. Page 14 economy में कुछ खास काम का नहीं। आरबीआई ने करंट अकाउंट एक्सपोजर नॉर्म्स में कुछ सख्ती या आसानी दिखाई। वो ऐसा है आपके पास बिजनेसमैन के पास करंट अकाउंट हो तो उसमें आप पैसा डालते हैं, और पैसा नहीं हो तो आप बोरो भी कर सकते हैं उसमें से, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी वगैरह। तो उसमें कितना पैसा बोरो कर सकते हैं, क्या लिमिट होगी, कुछ नियम सख्त होंगे, ईजी होंगे, वो सब जो टेक्निकल चीज़ें हैं they are not important for our exam, UPSC exam will not waste time. और बाकी जितने समाचार थे वो बिजनेस और जनरल नॉलेज और स्पोर्ट्स की जो मुझे खास काम की नहीं लगी। तो ये था शनिवार का न्यूज़पेपर, और मैंने आपको बताया Sunday and Thursday I am going to keep holiday, तो कल वीडियो नहीं होगा, उसमें जो जाने लायक होगा वो परसों के वीडियो में हम देख लेंगे। So I end the class here, see you next time.